Hi everyone, Namaste, Welcome back to my channel तो आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ पाताल लोग का जो की एक सीरीज है Amazon Prime पे ये रिलीस हुआ था 15 में को और अनुशका शर्मा का प्रोडक्शन हाउस का ये सीरीज है तो लोगों में एक्साइटमेंट पैसे ही बन गई थी काफी हाइप हो गया था और honestly बताऊं तो मुझे भी लगा कि नहीं उनके प्रोडक्शन हाउस की सीरीज है तो देखना चाहिए पर दूसरा रीजन था ये भी कि जैदीप एहलावत को देखना था उनको मैंने पहली बार गैंग्स ओफ वसेपूर में देखा था थोड़ा सा ही रोल थान का शाहित कान क हैं जो मनोज बाजपाई के फादर बने थे उसमें तो मुझे तभी देखकर लगा कि मुझे इस एक्टर को देखना है और देखना है और फिल्मों में देखना है या सीरीज में ही सही पर यहाँ पर यह लीड रोल में है और उन्होंने पूरा जस्टिस करा है अपने तैना मतलब आप जब यह सीरीज स्टार्ट होगी न पहला एपिसोड आप देखोगे तो आपको लगेगा कि यार बहुत ही प्रेडिक्टेबल है पुलिस है क्राइम हो रहा है पकड़ लेते हैं फिर कुछ ड्रामा चलता रहेगा तो यूज्वल ड्रामा वैसा वाला ड्रामा नहीं है आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी हटके है इसकी स्क्रिप्ट क्योंकि काफी लोग इसे कंपेर करें सेक्रेड गेम से तो सेक्रेड गेम में मुझे लगता है कि थोड़ा सा फिक्शन जादा था अच्छा था वो भी पर फिक्शन वहां जादा था औ देखें मिर्जापूर भी मुझे अच्छा लगा था पर सबकी अपनी चोईस है मुझे ये मिर्जापूर से बहुत बहुत जादा बेटर लगा तो अब आते हैं सेरीज की कहानी पर तो पूरी कहानी तो मैं यहाँ पर आपको नहीं बताऊंगी पर थोड़ा सा ब्रीफ में बता दोती हूँ जो आपने ट्रेलर में भी देखा होगा कि ये दुनिया वटी हुई है तीन लोकों में स्वर्ग लोग, धर्ती लोग और पता लोग तो स्वर्ग लोग यहाँ पर रेफर करा गया है उन अपर क्लास, हाई क्लास लोगों से जिनके पास बहुत जादा पैसा है, पावर है, बिजनस क्लास, पलिटिशन, हाई प्रोफाइल लोग, हाई प्रोफाइल जूर्णलिस्ट, फिर धर्ती लोग के लोग आ जाते हैं, जो की मिलल क्लास लोग है, जैदी पलावत, हाथी राम चौतरी, तो वो सुलजा रहा होता है, उन उलजनों को जो उलजने पैदा कर दी है, स्वर्ग लोग और पाताल लोग के लोगों ने, ठीक, फिर आते हैं पाताल लोग पर, तो वहाँ पर दिखाया है कि कैसे क्रिमिनल्स होते हैं, गुंडे होते हैं, मर्डरर्स होते हैं, तो इस टाइप के लोग दिखाये गए हैं, पाताल लोग, और ये भी तो छादान-प्रदान यहां से वहां होता रहता है और बिचमस मंजस में फसा रह जाता है धरती लोग का इनसान तो देखें, मेन कहानी तो यहां पर यही है कि धरती लोग का इनसान किस तरीके से उन प्राब्लम्स को solve करने में लगा हुा है जो स्वर्ग लोग और पताल उनका history भी दिखाया है, उनका बच्पन दिखाया है, या उनका past भी दिखाया है, कि क्या ऐसी मजबूरी रही, क्या ऐसी उनकी life में problem थी, psychology, अब समझ नहीं, तो ये चीज भी दिखाया है, उसमें जो कि मुझे बहुत ही अक्छी लगी, कि वो इंसान जो criminal है, वो criminal क्यों बना और जैसा मैंने आपको बताया कि सीरीज में और भी छोटी-छोटी कहानिया है, जैसे जो वो upper-class journalist होता है, उसका wife का role play करा है, स्वास्तिका मुखर जी ने, उनकी भी कहानिया बहुत ही छोटी है, पर दिखाया है कि किस तरीके से वो anxiety रहती है, उसको depression रहता है, पती का प्य प्यार ढूनने लगती है, अपना पन ढूनने लगती है, क्योंकि हस्बेंड का affair चल रहता है, छोटी कहानी है, पर impactful है, होता है ऐसा, तो वो दिखाया है, और फिर एक middle class wife जो है, वो भी उसकी भी कहानी दिखाई है, जो पुलिस वाले की wife होती है, गुलपनांग, तो वो कै है, कि किटी के थूरू है, समान बेच बेच कर, वो थोड़े बहुत पैसे कमा ले, और उसी का बेटा होता है, जो की एक बहुत ही high class school में पढ़ने के लिए जाता है, उसका admission कराया होता है, कुछ setting वगेरा करवा के, तो वहाँ पर किस तरीके से लोग उसको बुली करते है, उसका circle कैसा होता है, तो वो कहानी भी दिखाई है, बहुत ही छोटी है, काफी कम minute की है, हर series में आपको थोड़ा थोड़ा ये दिखने को मिलेगा, पर impactful है, आपको ये कहानिया याद रहेगी, तो सभी का इस series में जो character है, जो कहानी है, वो आपको याद रहेगा, छोटा है, पर बहुत अच्छा है, पर बहुत अच्छा है, सीरीज में हिंदू मुसलिम का भी आंगाल एक दिखाया गया है, जिसको बहुत ही खुबसूरती से इन्होंने present किया है, कुछ भी ऐसा नहीं है, कि किसी के sentiments को ये hurt करे, मुझे बिलकुल भी ऐसा नहीं लगता है, मैंने कहानी की तरह पिरोके, वो चीज दिखाई है, इसमें एक दो मिनिट का है, और ऐसा नहीं है कि उस पर focus करा हो, उस पर ये एक दम बहुत जादा focus कर दिया हो, तब तो हम बोल सकते थे, पर ऐसा नहीं करा गया है, उस पर focus नहीं है, सिफ एक दो मिनिट का है, जो कहानी में required थ हाँ बिल्कुल, तो कुछ भी ऐसा leftist propaganda ये नहीं है, तो series में ये जो चार criminals होते हैं, मैं थोड़ा सा इनका आपको बता देती हूँ, कि इनको आतंगवादी घोशित कर दिया जाता है, ये criminals तो होते हैं, पर ऐसा नहीं होता कि आतंगवादी होते हैं, तो कुछ जो higher authorities होते है politicians होते हैं, journalist होते हैं, अपने फाइदे के लिए, अपनी वावाई के लिए, इनको आतंगवादी बना देती हैं, बेफाल्तू मैं ये दिखाना चाते हैं, दुनिया के आगे कि देखो हमने तो कितना बड़ा case solve कर दिया है, तो ये चीज देखो exist करती है, सबको नहीं कह रही आपको याद रहेगा, पर मैं चाहती थी कि और उनके character को देखूं तो इतना नहीं दिखाए गया है, क्योंकि मुझे बड़ी expectation थी, उनसे अच्छे actor है, पर उनका रोल इतना नहीं था, और थोड़ा सा last, मैं कहीं पे मैं disappointment हो गई थी, आप खुद देखना तो पता चल जगदीब या जगजीत सांधू नाम है उस actor का, तो उसने भी काफी अच्छी acting करी है, और मुझे लग रहा है कि अगर season 2 आता है, जो कि मेरे खाल से इतनी requirement नहीं है, क्योंकि season 1 में ही आपको इतनी संतुष्टी, इतनी satisfaction मिलेगी, कि नहीं एक कहानी हमने देखी, और वो खत हम हो चुकी है, पर अगर season 2 आता है, तो मुझे लगता है कि जो ये जो तोप सिंग का character है, उसको season 2 में अच्छा खासा role मिलेगा, क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये इंसान अच्छी acting कर सकता है, हीरो तो वैसे हमारे यहां पर जैदी पहलावत ही है, जिन्होंने हाथिराम होता है, Black Widow का, तो Black Widow के बारे में आपने शायद मेरे खाल से Game of Thrones में भी सुना होगा, तो Black Widow जो होती है, वो physically lure करती है आदमियों को अपने काम निकल वाने के लिए, तो जब हाथिराम चौधरी एक hotel room में उस लेडी के साथ होता है, कुछ investigation के लिए, तब मुझे थोड़ा यह हुआ, मेरा भरोसा बना रहा इसाथ भी पर, इसमें मीडिया का भी रोल दिखाये गया है कि किस तरीके से news channels बिख जाते है, जब उन पर powerful लोगों का pressure बनता है, या फिर किसी politicians का, या फिर जिनके पास पैसा बहुत जादा है, influential लोगों का, फिर उनको fake news चलानी पडती है और जो जूट ना बोले, जो fake news नहीं चला है, जो honest journalist होता है, या तो उसको resign करना पड़ता है, या तो उसको job से निकाल दिया जाता है, तो उसके पास फिर या option बचता है कि अपनी job बचाने के लिए मैं भी जूट ही बोलू, मतलब जहां वजन वहां भजन, तो यहां पर के लोगों से, जो criminals होते हैं, जो खून खराबा करते हैं, गुंडे होते हैं, उनसे connection रखते हैं, स्वर्ग लोग और पाताल लोग का connection रहता है, स्वर्ग लोग वाले जो high class लोग होते हैं, कुछ powerful लोग होते हैं, वो अपना काम करवाने के लिए पाताल लोगों की मदद ले ऐसा ना बहुत rare होता है कि वो पकड़े जा और बुझे पता है कि ये चीज़े exist करती है हमारी society में तो यहाँ पर आप ये clear connection देखी रहे हैं तो कौन बुरा होता है इसमें असली में बुरा कौन है जो स्वर्ग लोग में बैठ कर हरकत कर रहा है पाताल लोग के लोगों जैसे last but not the least dogs शुरू से लेकर अंत तक आपको कुतों की importance दिखेगी इस कहानी में इस series में और कि किस तरहीके से एक criminal भी जो एक पाताल लोग का निवास्ती है उसका कितना जादा दिल जुड़ा हुआ है street dog से और जो एक स्वर्ग लोग की महिला है तो उसका भी दिल किस तरीके से जुड़ा हुआ है street dog से और एक और चीज़ मैं clear कर दूँ कि देखे ऐसा नहीं कि मैंने अगर बोला कि स्वर्ग लोग के कुछ लोग ऐसा गलत काम में involved है तो सभी लोग ऐसे हो गए कुछ लोग मैंने बोला है और तो कुछ लोग स्वर्ग लोग में भी गलत हो सकते है और क सबसे जादा बढ़िया है सुदीप शर्मा जिनोंने ये कहानी लिखी है script उनोंने ही लिखी है बहुत ही अच्छी कहानी है तो इस series को आप बिलकुल देख सकते हैं पांच मैंसे मैं इसे साड़े चार स्टार्स दूंगी तो बस इतना ही इस review के लिए और अगर आपको ये होगा सो like, share और comment करके मुझे बताना अगर आपने ये series देख ले है तो बताना कि आपको ये कैसा लगा और चैनल को subscribe कर ले न अगर आपने वी तक नहीं किया है मेरे social media पे भी आप मुझे follow कर सकते हैं उन सबके links नीचे description box में होंगे तो बस अब मैं जाती हूँ जल्दे मिल अपने के लिए take care, bye